Hello friends, this is Himanshu from Dev Advisory और आज हम यहाँ पर कुछ turbo और squeeze के सेटअप है वो डिस्कस करने वाले हैं। पहले हम कुछ turbo के सेटअप देखेंगे और फिर जो squeeze के सेटअप है उसको डिस्कस करेंगे। So before we discuss turbo setup, turbo क्या है उस पर मैं दो तीन लाइन में आपको ब्रीफ कर देता हूँ। So turbo is our proprietary indicator. ये एक प्रॉपर ट्रेड सेटअप है। इसके अंदर जब भी ये turbo कैंडल या turbo बार बनता है तो अगर बाय है तो इसके हाई के ऊपर हम बाय करेंगे। जैसे यहाँ पर ये जो turbo कैंडल बना था या turbo बार बना था तो इसके हाई के ऊपर हम बाय करेंगे और उसी जो बार का लो है that would be our stop loss. तो ये इसी कैंडल के हाई के ऊपर बाय करेंगे अगर बाय है तो, और इसका जो लो है that would be our stop loss. Similarly यहाँ पर अगर सेल होता है तो हम क्या करेंगे, ये जो turbo कैंडल है या तो turbo बार है उसके लो के नीचे सेल करेंगे और इसका जो हाई है that would be our stop loss. और as I said this is our proprietary indicator, एक प्रॉपर ट्रेड सेटअप है। अगर आपको ये जो turbo हमने कोडिंग करवा रखा है trading व्यू के अंदर, अगर ये परचेज करने में इंटरेस्ट है तो आप राजेश का कांटेक्ट कर सकते हो। और ये जो इंडिकेटर है इसकी एक्यूरेसी भी बहुत ही अच्छी है और इसमें रिस्क रिवॉर्ड रेशियो भी बहुत ही अच्छा आता है। फॉर एग्जांपल यहाँ पर देखिए, nifty में पहला यहाँ पर एक turbo जो बाय है वो ट्रिगर हुआ था यहाँ पर, तो आपकी एंट्री हो रही थी अराउंड 18,294 के आसपास, ये जो बार है उसके हाई के ऊपर, और आपका 18,171 के आसपास का स्टॉप लॉस था। तो ब्रॉडली यहाँ पर 100-150 पॉइंट का आपका स्टॉप लॉस है। और आप देखिए कि यहाँ पर आपको बहुत ही अच्छा मूव मिला और इसके अंदर कोई स्पेसिफिक टारगेट नहीं होता है। इसमें आपको मैक्सिमम 8 टू 12 बार्स तक होल्ड करना है। That means ये डेली कैंडल है और डेली में अच्छा रिजल्ट आता है इसका। That means कि डेली में आपको 8 से 12 दिन के अंदर मैक्सिमम रिजल्ट मिल जाता है। और आप देखिए कि यहाँ पर जो रिस्क रिवॉर्ड रेशियो भी आप देखोगे यहाँ पर कि इसके हाई के ऊपर हम एंट्री करते हैं और ये गया है यहाँ पर 18,900 के आसपास, ऑलमोस्ट 19,000 के आसपास जाके आया है। That means कि यहाँ पर देखिए कि ऑलमोस्ट वन इस टू फाइव, सो यहाँ पर one is to two, one is to three भी आप ले सको तो that is more than enough. तो यहाँ पर कहने का पॉइंट ये है, बहुत ही अच्छा ट्रेड सेटअप है, आपको रिस्क रिवॉर्ड रेशियो भी अच्छा मिलता है और इसकी एक्यूरेसी भी बहुत ज़्यादा है। और जिन्होंने ये turbo बाय किया, जो बाय करेंगे उनको हम क्या है कि हमारा एक पूरा एक रिकॉर्डेड वेबिनार है उसकी लिंक हम प्रोवाइड करते हैं। तो इससे क्या है कि आप high probability trade setup, because all turbo setups are not equally created, आपको थोड़ा डिस्क्रिप्शन यूज़ करना पड़ता है। उसका स्कैन भी आपको मिल जाएगा, स्कैन में से आपको कुछ स्टॉक्स आइडेंटिफाई करके हाई प्रोबेबिलिटी ट्रेड सेटअप और लो प्रोबेबिलिटी ट्रेड सेटअप में डिफरेंशिएट करना होता है। तो यहाँ पर देखिए this was the virgin turbo, एक स्ट्रॉन्ग ट्रेंड यहाँ पर बना था nifty के अंदर। और फिर ये जो है क्लासिकल, जो मैंने वेबिनार में भी एक्सप्लेन किया है, जिन्होंने turbo का वेबिनार समझा है उनको भी पता है कि this is a classical signal, 20 EMA के आसपास इनसाइड बार है और आपको turbo बाय मिल रहा है। This is a classical मतलब turbo सिग्नल। और आप देखिए कि बहुत ही अच्छा मूव था। अगेन We have a turbo signal here, but जो पहला सिग्नल होता है वो काफ़ी एक्यूरेट होता है। बट यहाँ पर nifty में हम देखें तो ये जो है अभी भी बैकग्राउंड ग्रीन है, दैट मीन्स जो ट्रेंड है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। तो ये turbo को हम कंसिडर कर सकते हैं इसके हाई के ऊपर। दैट मीन्स कि आज का जो हाई है अराउंड 18,740.90, इसके हाई के ऊपर हम बाय करेंगे, मतलब उसके ऊपर बाय करेंगे और जो हमारा स्टॉप लॉस रहेगा 18,637 के आसपास। और जैसे मैंने बताया कोई स्पेसिफिक टारगेट नहीं होता है, आपको मैक्सिमम 8 से 12 दिन में, ये डेली कैंडल है तो मैक्सिमम 8 से 12 दिन में आपको रिजल्ट मिल सकता है। तो ये एक nifty का अच्छा turbo सेटअप है। nifty आप वॉच लिस्ट में लगा के रख सकते हो, काफ़ी स्ट्रॉन्ग ट्रेंड है both the indices Nifty banknifty में। तो यहाँ पर आप ये स्टॉप लॉस के साथ, मतलब 18,637 का स्टॉप लॉस लगा के अगर ये 41 को 741 को क्रॉस करता है तो आप nifty में बाइंग कंसिडर कर सकते हो। फिर जो दूसरा स्टॉक है that is Engineers India. Engineers India में भी आप देखिए कि एक अच्छा turbo सेटअप मुझे लग रहा है। This is virgin turbo, बीच में कहीं पे भी turbo आया नहीं है। This is the first turbo signal. Nifty PSE एक काफ़ी स्ट्रॉन्ग ट्रेंड में है। तो यहाँ पर आज का जो हाई है दैट इज़ अराउंड 81.80, तो इसके ऊपर हमारा बाय ट्रिगर होगा और इसी जो बार का जो लो है अराउंड 79.20, उसके नीचे हमारा स्टॉप लॉस रहेगा। तो ये एक अच्छा सिग्नल लग रहा है, मतलब फर्स्ट turbo सिग्नल है, सेक्टर भी फेवरेबल है। तो ये एक स्टॉक है that is looking good as per turbo, आप अपनी वॉच लिस्ट में रख सकते हो। फिर जो नेक्स्ट स्टॉक है that is Kajaria ceramics. Kajaria ceramics का सेटअप भी मुझे यहाँ पर जो turbo का है वो ठीक लग रहा है। I think this is an inside day, inside bar है। यहाँ पर एक स्ट्रॉन्ग ट्रेंड किया है, सीसीआई का ट्रेंड भी यहाँ पर आप देखोगे बाय ट्रिगर हो गया। This is the valid turbo, तो इसके हाई के ऊपर आप बाय कर सकते हो। Double one five seven point twenty five आज का हाई है, उसके ऊपर बाय करेंगे। डबल वन डबल थ्री के नीचे का हमारा स्टॉप लॉस रहेगा और कोई स्पेसिफिक टारगेट नहीं, नहीं होता इसके अंदर। I am repeating again, आपको मैक्सिमम एट टू ट्वेल्व आवर्स तक होल्ड करना है। डेली कैंडल है, दैट मीन्स मैक्सिमम 8 से 12 दिन के अंदर आपको रिजल्ट मिल सकता है। फिर जो एक स्टॉक मुझे ठीक लग रहा है as per turbo, that is R B L bank. R B L bank में आप देखिए कि यहाँ पर एक turbo सिग्नल आया था, दैट वाज क्लासिकल सिग्नल, मतलब आप देखो कि 10% का मूव था यहाँ पर और आपका जो एंट्री यहाँ पे होता 138 के आसपास आपकी एंट्री होती और यहाँ पर 123 के आसपास का स्टॉप लॉस था। अभी स्टॉक आप देखिए कि वापस व-, मतलब 156 के आसपास जाके आया है। Again you got a signal here, this was a classical signal. यहाँ पर आप देख रहे हो ट्वेंटी एम ए को टच किया, फिर इनसाइड बार था और आपको ये turbo बार, बार मिला था। और आप देखिए कि यहाँ पर जो सिग्नल था उसमें आप देखिए कि रिस्क रिवॉर्ड रेशियो कितना अच्छा था। आपकी एंट्री होती यहाँ पर 143 के ऊपर, आपका स्टॉप लॉस रहता 140.40 के आसपास, दैट मीन्स हार्डली ढाई रुपये का स्टॉप लॉस है। और आप देखिए कि यहाँ पर कहाँ तक गया है 156। अगेन यहाँ पर आप देख रहे हो इनसाइड बार है, बट यहाँ पर 2-3 सिग्नल आ गए हैं, बट फिर भी बैंकिंग जो सेक्टर है वो काफ़ी स्ट्रांग है। तो यहाँ पर क्या है कि थोड़ा साइज कम करके भी हम मतलब थोड़ा एक रिस्क ले सकते हैं।
फिर जो एक स्टॉक है that is looking good is that is Mazagon Dock Ship Building. तो यहाँ पर देखिए कि ये स्टॉक भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग मोमेंटम में है। यहाँ पर एक turbo सिग्नल था, उसमें हमारा स्टॉप लॉस हो गया था। अगेन यहाँ पर फिर एक turbo बार बना था और ये यहाँ पर ट्रिगर ट्रिगर हुआ था अराउंड 29 सितंबर और एक अच्छा मोमेंटम किया था। ये हमने ट्रेड किया था, जिन्होंने वेबिनार अटेंड किया था आई थिंक उनके साथ भी मैंने डिस्कस किया था ये turbo का सेटअप और बहुत ही अच्छा मूव मिला था। यहाँ पर भी turbo सिग्नल जनरेट हुआ था, एक अच्छा मोमेंटम किया। Again we have a turbo buy, मतलब तीन चार सिग्नल आ गए हैं तो इतना एक्यूरेट नहीं है, बट ये जो सेक्टर है दैट इज़ वेरी स्ट्रॉन्ग. तो इसमें भी जैसे मैंने बताया कि क्या है कि ऑलरेडी दो तीन सिग्नल आ गए तो यहाँ पर भी हम कंसिडर कर सकते हैं, बट साइज़ थोड़ा कम कर सकते हैं। तो ये कुछ turbo के सेटअप हमने डिस्कस किए। अब हम कुछ squeeze के सेटअप है वो देखते हैं। तो पहला जो squeeze का सेटअप है that is looking good is H D F C bank. H D F C bank में हम देखें यहाँ पर तो आप देखिए येलो डॉट है, that means high compression squeeze है। मोमेंटम भी हम देखें यहाँ पर जीरो के ऊपर है। टेक्निकल स्ट्रेंथ की बात करें, all the E M As are positively align. तो स्टॉक ये जो है एक रेंज में ट्रेड कर रहा है। यहाँ पर अगर 1640 को क्रॉस किया, 1642 को क्रॉस किया तो क्या है कि एक अपसाइड का मोमेंटम उसमें बन सकता है। बट जैसे banknifty जो है, मतलब बैंकिंग सेक्टर जो है वो काफ़ी स्ट्रांग है। So in anticipation of this breakout यहाँ पे क्या है कि कुछ पोजीशन हम ऐड कर सकते हैं और फिर ब्रेकआउट आया तो कुछ स्केल अप भी कर सकते हैं। तो ये एक स्टॉक है that is looking good as per squeeze, तो आप अपनी वॉच लिस्ट में रख सकते हो। फिर दूसरा जो स्टॉक है that is looking good as per squeeze is S B I. State Bank of India का squeeze का स्ट्रक्चर भी मुझे स्ट्रॉन्ग लग रहा है। यहाँ पर देखिए मिड कॉम्प्रेशन squeeze है, all the E M S are positively align और ये एक स्ट्रॉन्ग मोमेंटम करने के बाद क्या है कि एक रेंज में फंसा हुआ है 620, 622। दैट मीन्स कि अगर ऑल टाइम हाई को क्रॉस किया तो यहाँ पर क्या है कि काफ़ी स्ट्रॉन्ग मोमेंटम हो सकता है। और इनफैक्ट ये जो है squeeze का पहले भी एक स्ट्रक्चर था, वो भी मैंने आपके साथ डिस्कस किया। ये एक वीडियो में ही मैंने बताया था कि 535 को क्रॉस किया तो अच्छा अपसाइड मोमेंटम हो सकता है। फिर स्टॉक 580 के आसपास गया, फिर रिट्रेसमेंट आया था, फिर ये मोमेंटम किया and again we have a squeeze. तो यहाँ पर ये स्टॉक जो है it is looking good as per squeeze, तो आप अपनी वॉच लिस्ट में लगा के रख सकते हो। और banknifty हम देखें तो banknifty में भी क्या है कि यहाँ पर 125 मिनट की squeeze में हमने आज काम किया था, अच्छा मतलब एक मोमेंटम मिला है यहाँ पर और अभी भी हम पोजीशन थोड़ा होल्ड कर रहे हैं। आप देख रहे हैं कि यहाँ पर रेड डॉट्स है, that means mid compression squeeze है, मिड कॉम्प्रेशन squeeze यहाँ पे फायर हो सकती है। तो ये जो स्टॉक हमने डिस्कस किए, एच डी एफ सी बैंक है, एस बी आई है, ये जो स्टॉक है यहाँ से लीड कर सकते हैं। और जो लास्ट स्टॉक है जो मुझे squeeze के हिसाब से ठीक लग रहा है दैट इज़ लाओपाला।
ये स्टॉक मैंने Telegram चैनल है मेरी, उस पर बताया भी था कि ये जो स्टॉक मुझे है BTST के लिए भी अच्छा लग रहा है। ऑलरेडी हमने कुछ पोजीशन बनाई हुई है इसके अंदर और यहाँ पर देखिए मैंने एक अलर्ट सेट करके भी रखा है अराउंड 435 कुछ आज पोजीशन ऐड की है और ये एक स्विंग आया है उसको क्रॉस किया तो फिर क्या है कि कुछ स्केल अप भी कर सकते हैं बिकॉज ये स्ट्रक्चर काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, technical strength is very strong, momentum जो है वो ज़ीरो के ऊपर है, तो यहाँ पर कुछ ऐड कर सकते हो। और अगर वापस यहाँ पे 434 को क्रॉस किया तो फिर कुछ और ऐड कर सकते हैं। What I am looking for is around this level 460 480 के आसपास का जो लेवल है वो मुझे लग रहा है कि यहाँ पर ये वहाँ तक जा सकता है। सो आई होप फ्रेंड्स कि ये जो कुछ सेटअप मैंने डिस्कस किए turbo के और squeeze के, वो आपको ट्रेडिंग में कहीं ना कहीं हेल्पफुल जरूर रहेंगे। Thank you.